गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम कंपोनेंट्स ऑफ सेल में सेकंड पार्ट करने वाले हैं न्यूक्लियस। जो मैंने कल आपको टर्मिनोलॉजी दी थी उसको आपने अगर स्टडी किया है तो ये बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। कंपोनेंट ऑफ सेल का सेकंड पार्ट न्यूक्लियस होता है जो सेल के सेंटर में सिचुएटेड होता है। ये जो पार्ट है इसे हम न्यूक्लियस कहते हैं, ठीक है। This one is nucleus, okay. इसके बाहर जो ये मेम्ब्रेन है इसको हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहेंगे, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। इसके अंदर एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है जिसे हम न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। और इसके अंदर थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम क्रोमेटिन कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रोमेटिन, ओके। यही क्रोमेटिन फाइबर्स हैं जो बाद में कंडेंस होके क्रोमोसोम बनाते हैं और जो कि सेल डिवीज़न में अपना रोल प्ले करते हैं। जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है इसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियर पोर प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे पोर प्रेजेंट होते हैं। ये पोर न्यूक्लियोप्लाज्म से साइटोप्लाज्म में मटेरियल को ट्रांसफ़र करने में हेल्प करते हैं और साइटोप्लाज्म से जो भी चीज़ न्यूक्लियस को चाहिए होती है उन्हें बाहर से साइटोप्लाज्म से अंदर आने में हेल्प करता है। This one is nuclear pore, ठीक है। ये साइटोप्लाज्म है। यहाँ पे साइटोप्लाज्म में जो भी चीज़ें यहाँ पे हैं उनको अगर जाना होता है तो वो अंदर यहाँ से जाएंगे और यहाँ से बाहर आएंगे मेनली। तो न्यूक्लियर पोर का फंक्शन यही है कि मटेरियल को साइटोप्लाज्म से ट्रांसफ़र करना न्यूक्लियोप्लाज्म में और न्यूक्लियोप्लाज्म से ट्रांसफ़र करना साइटोप्लाज्म में, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमेटिन फाइबर्स हैं ये with the help of cell cycle, एक सेल साइकिल होती है जिसमें क्या है, सेल डिवाइड होता है, सेल साइकिल जिसके अंदर सेल डिवीज़न होती है और उस सेल डिवीज़न के अंदर जो है ये प्रोसेसिंग चलती है। जैसे कि ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो हैं ये हाईली कंडेंस होके यहाँ पे क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर शो करते हैं, ठीक है। कल मैंने आपको कहा था कि क्रोमोसोम जो है वो स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं। हर एक स्पीसीज में नंबर्स ऑफ क्रोमोसोम जो है वो अलग-अलग होता है। ह्यूमन बीइंग्स के अंदर जो ह्यूमन बीइंग्स में है वो 46 क्रोमोसोम होते हैं जो कि पेयर्स में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं न्यूक्लियस के, वो स्टडी कर लेते हैं। This one is nucleus is double layered covering membrane. ठीक है, इसके बाहर डबल लेयर्ड कवरिंग प्रेजेंट होती है। किसके बाहर? न्यूक्लियस के बाहर। जो वो कवरिंग है उसे हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। उस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में पोर्स प्रेजेंट होते हैं, has pores which regulate the movement of material in और आउट ऑफ न्यूक्लियस। ठीक है, नेक्स्ट देखिए बेटा, in eukaryotic cells, eukaryotic cells a well defined nucleus is present. Well defined nucleus का मतलब है कि उस जेनेटिक मटेरियल के बाहर कि एक प्रॉपरली उसकी पोजीशन और उसके बाहर बाउंड्री प्रेजेंट होगी। ठीक है, और in prokaryotic cells a well defined nucleus is absent, जिसमें मेनली बैक्टीरिया आते हैं जिनका जेनेटिक मटेरियल जो है उनकी लोकेशन भी फिक्स नहीं होती। और जैसे यहाँ पे अगर सेल्स शो किया जाए प्रोकार्योटिक का, तो उसमें जेनेटिक मटेरियल जो है वो इधर उधर होगा और उस पर कोई मेम्ब्रेन भी नहीं प्रेजेंट होगी। Inside nuclear membrane contain nucleolus. Nucleolus is a dark stained body. ठीक है, इस तरह से डार्क स्टेन बॉडी होती है जिसे हम फैक्ट्री ऑफ राइबोसोम्स कहते हैं। ये न्यूक्लियस के अंदर सिचुएटेड होती है, कॉन्टीन्यूसली राइबोसोम्स बनाते हैं और राइबोसोम्स जो हैं वो प्रोटीन में, इसे हम प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। क्या कहते हैं इस डार्क स्टेन बॉडी को? This one is nucleolus. Okay, next है क्रोमेटिन मटेरियल जो है वो कंसिस्ट करता है डीएनए और प्रोटीन। डीएनए और प्रोटीन दोनों ही पार्ट हैं क्रोमेटिन मटेरियल के। नेक्स्ट है chromosome contain information for inheritance of feature from parent to next generation. Chromosomes के ऊपर जीन प्रेजेंट होते हैं और वो जो जीन हैं, अ, अपने अंदर इंफॉर्मेशन लिए होते हैं पेरेंट्स की, और वो कैरेक्टर्स जो हैं वो नेक्स्ट जनरेशन उनके बच्चों तक पहुंचा देते हैं। और ये with the help of gametes होता है। जब गैमेट्स बनते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शंस में, जो आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, उससे एक न्यू ऑर्गेनिज्म सिंथेसाइज होता है। तो दोनों पेरेंट्स के, जैसे हम कहें कि मेल में से और फीमेल में से, दोनों पेरेंट्स के हाफ हाफ क्रोमोसोम, जैसे टोटल है 46 यहाँ पे हैं, 46 यहाँ पे हैं, तो 23 क्रोमोसोम्स जो हैं यहाँ से और 23 क्रोमोसोम्स यहाँ से आते हैं और इनसे मिलके एक सेल बनता है जिससे, जिसमें 46 क्रोमोसोम होते हैं, जिसे हम जाइगोट कहते हैं। यही वो सेल है जो नया ऑर्गेनिज्म बनाता है और इसी तरीके से इन क्रोमोसोम्स के बेसिस पे नेक्स्ट जनरेशन के पास वो कैरेक्टरिस्टिक्स पहुंच जाते हैं। ठीक है, <clears throat> नेक्स्ट हम कुछ फंक्शंस देखते हैं। ओके, फंक्शंस जो हैं, it direct and control the cellular activities. Cellular activities बहुत सारी हैं, ठीक है, जो न्यूक्लियस के अंदर परफॉर्म होती है बेटा, उसमें प्रोटीन सिंथेसिस मेनली है, जिसमें हम ये कहें, मैं आपको एक छोटा सा फॉर्मेट दिखा रही हूँ, लेकिन ये अभी आपके लिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन फिर भी जैसे डीएनए है, डीएनए जो है हम, हमें पता है कि सेल जो है, एक सेल जो है आफ्टर स्पेसिफिक टाइम पीरियड ये सेल टू सेल्स में डिवाइड होता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे एक फ्लो चार्ट हम यहाँ शो कर रहे हैं कि this is a single cell. ठीक है, कुछ प्रोसेसेस बिहेव करता है जिसे हम कहते हैं सेल डिवीज़न। क्या बोलते हैं? Cell division. इस सेल डिवीज़न के बाद ये जो सेल है वो टू सेल्स में डिवाइड हो जाएगा इस तरीके से। ठीक है, यहाँ पे जो जेनेटिक मटेरियल है इस सेल का वो टू एन है और यहाँ भी सेल का जेनेटिक मटेरियल टू एन है, यहाँ भी टू एन है। ये टू एन रिप्रेजेंट कर रहा है क्रोमोसोम्स को, क्रोमोसोम्स को कि टोटल जो है 46 क्रोमोसोम है यहाँ पे टू एन। ठीक, अब टू एन क्रोमोसोम यहाँ सिंगल सेल्स के अंदर प्रेजेंट है और यही टू एन यहाँ पे दो सेल्स में प्रेजेंट है। तो ये पूरा का पूरा जो सेल के अंदर न्यूक्लियस है उसके अंदर है, यहाँ भी जो सेल के अंदर न्यूक्लियस है उसमें है। इससे डबल होने के लिए बहुत सारी एनर्जी और रॉ मटेरियल की नीड हुई होगी। ठीक है, उसको बनाना, उसको जोड़ना, इन सब एक्टिविटीज़ को हम कहते हैं सेलुलर एक्टिविटीज़। ठीक है, वैसे इस प्रोसेस को हम कहते हैं कि इस तरह से क्रोमोसोम का डबल हो जाना सेल रेप्लिकेशन। ओके, डीएनए अपने आप को रेप्लिकेट करता है।
ठीक, रेप्लिकेट करता है और वो रेप्लिकेशन से जो नए सेल्स यहाँ पे जनरेट होंगे उनके अंदर सेम जेनेटिक मटेरियल पहुँच जाएगा, मतलब कि सेम डीएनए पहुँच जाएगा। कॉन्टीन्यूसली हम ग्रो कर रहे हैं, सेल डिवाइड हो रहे हैं। ह्यूमन बींग्स के सेल्स को डिवाइड होने में 24 आवर्स का टाइम लगता है, एक सेल को दो सेल में चेंज होने में, ठीक है। फिर क्या होता है, रेप्लिकेशन अगर होती है, दो सेल बनते हैं और इन्हीं न्यूक्लियस के अंदर प्रोटीन सिंथेसिस भी होता है, ठीक है। क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस, जो कि बॉडी की रिक्वायरमेंट है, प्रोटीन सिंथेसिस है, ठीक है। और प्रोटीन सिंथेसिस के साथ साथ यहाँ पे मैसेंजर आरएनए भी बनता है। आरएनए मैंने बताया था राइबोन्यूक्लिक एसिड, लेकिन मैंने यहाँ पे मैसेंजर आरएनए कहा। ये मैसेंजर आरएनए इंफॉर्मेशन कैरी करता है, ठीक है। डीएनए कभी भी न्यूक्लियस से बाहर नहीं आता, ये ध्यान रखना आप। ये जो सेल है इसका जो न्यूक्लियस है इसमें से डीएनए जो है वो कभी सेल से यहाँ साइटोप्लाज्म में नहीं आएगा, वो अपनी एक कॉपी बनाता है मैसेंजर आरएनए की फॉर्म में, जिसके थ्रू वो अपनी इंफॉर्मेशन को बाहर भेज देता है कि तुम्हें ये प्रोटीन सिंथेसाइज करना है, ठीक है। तो ये दो फंक्शन यहाँ बनते हैं, it direct and control the cellular activities. जो भी सेलुलर एक्टिविटीज़ यहाँ पे होती हैं वो न्यूक्लियस के अंडर कंट्रोल में होती है। This nucleus is headquarter of the cell, ठीक है। उसके बाद जब सेल को टूटना होता है, it helps in cell division या सेलुलर रिप्रोडक्शन का ही, ठीक है। जैसे सिंगल सेल्स में हम बात करते हैं, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म में एक सेल से दो सेल बनते हैं, एक ऑर्गेनिज्म से दो ऑर्गेनिज्म बनते हैं, उसमें हम रिप्रोडक्शन ही कहते हैं। लेकिन जो आपके मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है उनमें कॉन्टीन्यूसली सेल डिवीज़न होती रहती है, ठीक है। ओके, दैट्स इनफ। नेक्स्ट हम थर्ड कंपोनेंट कल करेंगे।